नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के स्कूलों के समय में बदलाव, अब 9 से 3 बजे तक कक्षाएं होंगी संचालित। Jharkhand में मानसून ने दस्तक दे दी है। बारिश होने के साथ ही तापमान में भी तेजी से गिरावट हो गई है। इसको देखते हुए 1 जुलाई शनिवार से सरकारी स्कूलों की समय सारणी में बदलाव किया गया। कई प्राइवेट स्कूलों ने भी अपनी समय सारणी बदल दी है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के आदर्श दिनचर्या के अनुसार 1 जुलाई से स्कूलों में कक्षाएं सुबह 9 बजे से लेकर दोपहर 3 बजे तक संचालित होगी। प्रत्येक कार्य दिवस में सुबह 8:45 पर विद्यालय प्रबंधन द्वारा लंबी घंटी लगाई जाएगी। वहीं प्रातःकालीन प्रार्थना सभा व अन्य गतिविधियां सुबह 9 से लेकर 9:15 तक होगी। इस दौरान न्यूज़ पेपर रीडिंग से लेकर जीके व अन्य समसामयिक गतिविधियों पर चर्चा होगी। स्वर्गीय जगन्नाथ महतो की पत्नी बनेंगी मंत्री, 3 जुलाई को लेंगी शपथ। स्वर्गीय जगन्नाथ महतो की पत्नी बेबी देवी 3 जुलाई को मंत्री पद की शपथ लेंगी। इस बाबत Cm Hemant सोरेन की ओर से राजभवन को पत्र भेजा गया है। बता दें, स्वर्गीय जगन्नाथ महतो की पत्नी बेबी देवी Hemant कैबिनेट में उनकी जगह लेगी। राजभवन के दरबार हॉल में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन उनको पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे। मुख्यमंत्री सचिवालय से इस बाबत पत्र राजभवन भेज दिया गया है, जिस पर राज्यपाल ने अपनी सहमति दे दी है। दोपहर 2 बजे शपथ दिलाई जाएगी। दरअसल इसी साल 6 अप्रैल को चेन्नई में इलाज के दौरान झामुमो के कदावर नेता और Hemant कैबिनेट में मंत्री रहे जगन्नाथ महतो उर्फ टाइगर दा का निधन हो गया था। इसके बाद से ही कयास लगाए जा रहे थे कि उनके परिवार के ही किसी सदस्य को कैबिनेट में जगह मिलेगी। सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस के पहले सत्र की शुरुआत। Jharkhand में सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस के पहले सत्र की शुरुआत हो गई है। शनिवार 1 जुलाई से राज्य के सभी उत्कृष्ट विद्यालयों में पढ़ाई शुरू कर दी गई। राजधानी Ranchi में सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में भी एडमिशन लिए बच्चों का खुले दिल से स्वागत किया गया। बता दें, राज्य में निजी विद्यालयों के तर्ज पर खोले गए 80 सीएम स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में पढ़ाई शुरू हो गई है। 1 जुलाई से इन विद्यालयों में शुरू हुए पढ़ाई की गुणवत्ता पर विशेष ध्यान रखा गया है। इससे केरल, दिल्ली जैसे देश के अन्य राज्यों की तरह Jharkhand में सरकारी स्कूल की शैक्षणिक गुणवत्ता में सुधार लाया जा सके। प्रदेश के जिला स्कूल सहित राज्य भर के सभी सरकारी स्कूलों में पहले दिन शिक्षा विभाग के निर्देश पर नामांकित सभी बच्चों को पुष्प गुच्छा भेंट कर प्रवेश उत्सव मनाया गया है। जगन्नाथपुर मेला घूमने आई नाबालिग का अपहरण कर सामूहिक दुष्कर्म। Ranchi से दरिंदगी की एक और तस्वीर सामने आई है। 5 युवकों के द्वारा एक नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया गया। मामला है पिठौरिया थाना क्षेत्र की, जहां पीड़िता के द्वारा दर्ज शिकायत के अनुसार वह अपनी बहन के साथ जगन्नाथपुर मेला घूमने आई थी।
तभी एक पूर्व परिचित ने साजिश के तहत नाबालिग के साथ उस दरिंदगी को अंजाम दिया है। पुलिस ने इस मामले में 3 आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया है। बता दें कि पीड़िता अपनी बहन के साथ जगन्नाथपुर मेला घूमने धुरवा आई थी। इसी दौरान उसकी बहन का एक पूर्व परिचित युवक सुभाष मिल जाता है और उसे घर छोड़ने की बात कहता है। नाबालिग युवक के झांसे में आ जाती है और उसके साथ जाने के लिए तैयार हो जाती है। सुभाष उरांव ने पीड़िता को घर पहुंचाने के बहाने से अगवा कर लिया और सुनसान स्थान पर ले जाकर अपने अन्य 4 साथियों के साथ मिलकर सामूहिक दुष्कर्म किया। नदी पर पुल नहीं तो वोट नहीं, सिमडेगा के बरसलोया पंचायत के ग्रामीणों ने जताई नाराजगी। बरसोलया पंचायत के बरटोली के लगभग 46 परिवार के 300 लोगों ने ढोलबीर नदी पर पुल नहीं तो वोट नहीं का नारा दिया है। बरसोलया पंचायत के बरटोली में निवास करने वाले लगभग 300 परिवार बारिश के दिनों में लगभग 3 महीने तक बंधक बन जाते हैं। बता दें, बरटोली की यह दस्तान बहुत पुरानी है। टोली के लगभग 300 लोग लगभग 1 महीने का राशन लेकर अपने घरों में रह चुके हैं। बारिश के दिनों में बरटोली गांव के बच्चे स्कूल नहीं जा पाते, गांव तक सड़क नहीं है। एकमात्र साधन ढोलबीर नदी पार करके पक्की सड़क तक लोग आ सकते हैं। पक्की सड़क से बरटोली लगभग 1 किलोमीटर की दूरी पर अवस्थित है। बीच में ढोलबीर नदी है। चतरा में बुजुर्गों को उठक बैठक कराना वन कर्मियों को पड़ा महंगा। चतरा जिले के प्रतापपुर वन क्षेत्र के नंदई जंगल से जलावन के सूखी लकड़ी व घेरान लेकर जा रहे बुजुर्ग को उठक बैठक कराना वन कर्मियों को महंगा पड़ा है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए ट्वीट के माध्यम से उपायुक्त को मामले की जांच कर सख्त कार्रवाई करते हुए सूचित करने की बात कही। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने भी इस मामले पर ट्वीट कर कहा है कि माफिया पूरा जंगल साफ कर रहे हैं, तब सरकार कहां सो रही होती है। अपने उपयोग के लिए सूखी टहनियों को ले जा रहे गरीब आदिवासियों पर इस तरह का जुल्म करना कहां तक वाजिब है। साथ ही उन्होंने कहा है कि यह शर्मनाक है। मालूम हो कि 28 जून को प्रतापपुर प्रखंड के नंदई जंगल से जलावन की सूखी लकड़ी व घोरावन ले जा रहे बुजुर्ग को वन कर्मियों ने पकड़ा। 30-31 जुलाई को साहेबगंज में अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सम्मेलन का आयोजन। Jharkhand के साहेबगंज जिले के पतना स्थित BSA महिला महाविद्यालय में आगामी 30-31 जुलाई 2023 को आयोजित अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सम्मेलन में देश विदेश के ख्यातनामा पर्यावरणविद भाग ले रहे हैं। यह जानकारी देते हुए महाविद्यालय के प्राचार्य व सम्मेलन आयोजक डॉक्टर भानुदेव सिंह ने बताया कि सम्मेलन का उद्घाटन राष्ट्र रत्न पद्मश्री राजा लक्ष्मण सिंह जी और dumka के सिद्धू कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय का उपकुलपति डॉक्टर विमल प्रसाद के द्वारा किया जाएगा।
साथ ही जानकारी देते हुए बताया है कि इस सम्मेलन में कई अन्य शिक्षाविद और पर्यावरणविद भी मौजूद रहेंगे। मिली जानकारी के अनुसार सम्मेलन में नेपाल में स्थित विराटनगर के पूर्वांचल विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति प्रख्यात शिक्षाविद डॉक्टर घनश्याम लाल दास और केंद्रीय विश्वविद्यालय हरियाणा के पूर्व कुलपति प्रोफेसर उदय प्रकाश सिंह एवं भागलपुर विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर डॉक्टर जवाहरलाल सिंह मौजूद रहेंगे। गुमला से 3 PLFI उग्रवादी गिरफ्तार। गुमला जिला अंतर्गत रायडीह थाना की पुलिस ने प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन PLFI के 3 हार्डकोर उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। ये तीनों उग्रवादी सब जोनल कमांडर राजेश गोप उर्फ टाइगर के दस्ते के सक्रिय सदस्य हैं। इन उग्रवादियों के पास से 3 राइफल व 15 गोलियां मिली है। अग्निवीर भर्ती, Jharkhand में पहले दिन 1200 अभ्यर्थियों ने लिया हिस्सा। Jharkhand के सभी 24 जिलों में अग्निपथ योजना के तहत 1 से 9 जुलाई तक शारीरिक परीक्षा में विभिन्न क्षेत्रों के अभ्यर्थी हिस्सा ले रहे हैं। इस अग्निपथ योजना के तहत शनिवार को गोड्डा, ईस्ट सिंहभूम, लोहरदगा जिले के लगभग 1200 अभ्यर्थियों ने दौड़ समेत कई फिजिकल गतिविधियों में हिस्सा लिया। इसमें से लगभग 520 अभ्यर्थी सफल हुए। सेना के अधिकारियों ने बताया है कि सटीक आंकड़ा बहाली प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही दिया जा सकता है। बता दें, रविवार को कोडरमा, पश्चिमी सिंहभूम, गोड्डा व बोकारो जिले के अभ्यर्थी फिजिकल परीक्षा में शामिल होंगे। यहां लगभग 1300 अभ्यर्थी फिजिकल परीक्षा में शामिल होंगे। श्रावणी मेला व्यवस्था को लेकर अंतर्राज्यीय बैठक। Jharkhand के देवघर जिले में श्रावणी मेला 4 जुलाई से शुरू हो रहा है। मलमास के कारण इस बार 2 महीने की मेला व्यवस्था है। शनिवार को परिसदन में बिहार और Jharkhand के मेला क्षेत्र के जिला अधिकारी, पुलिस कप्तान के साथ बिहार के भागलपुर प्रमंडल के आयुक्त दया निधान पांडे और संताल परगना के प्रमंडलीय आयुक्त लालचंद्र डाडेल ने बैठक की। अंतर्राज्यीय समन्वय बैठक के बाद अध्यक्षता कर रहे dumka प्रमंडल के प्रमंडलीय आयुक्त सह मुख्य कार्यकारी पदाधिकारी बाबा बैद्यनाथ धाम वासुकीनाथ तीर्थ क्षेत्र विकास प्राधिकार लालचंद्र डाडेल ने कहा है कि लाखों की संख्या में कांवरिया मेले में आते हैं। ऐसे में व्यवस्था और सुगमता पूर्वक पूजा कराना प्रशासन के लिए चुनौती होता है। धन्यवाद।